सब्जेट गो में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ राजकुमार सिंग आप देख रहे हैं सब्जेट गो आई सिक्ते आज गांधियाई सब्जेट गो में आज हम जानेंगे कि triple c computer course करने से कौन कौन से government job जो है मिलते हैं यानि कि triple c course अगर हम कर लेते हैं अच्छे तरीके से complete कर लेते हैं पास तो उसके बाद हमें कौन कौन सा जो है सरकारी नोकरी मिल सकता है इसके बारे में यहाँ पर बहुत सारे लोगों के सवा है कि अगर हमने computer course triple c course अगर कर रखा है तो कौन कोन से सरकारी जोब जो है हम कर सकते हैं या फिर triple c computer course जो है वो कौन कोन से सरकारी जोब में मांगा जाता है तो चलिए इसके उपर यहाँ पर बात करेंगे तो सबसे पहले आपको बता देता हूं कि अगर अभी तक आपने subject go channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके subject go channel सब्सक्राइब कर लिजे और उसके बाद एक बैल आइकन आएगा उसे भी दबा दिजेगा जिससे आने वाले नए वीडियो आपको फिरी में मिलते रहे और आप देख पाए तो चलिए आगे जानते हैं triple c computer course के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं कि देखिए जो भी government job निकलते हैं आज के time में उन सभी government job में जातर जो है triple c course का certified मांगा जाता है लेकिन यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं कि क्या triple c computer course आपने 10th या 12th पास करने के बाद कर लिया तो government job मिल जागा तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है triple c computer course सिर्फ आपको support करता है government job दिलाने में इससे कोई government job मिलता नहीं है क्योंकि देखिए government job कैसे मिलता है government job आपको तब मिलेगा जब आप 10th पास कर लेते हैं या फिर 12th पास कर लेते हैं या फिर कोई graduation कर ल इससी का इन सभी का तो वहाँ पर जब आप form भर देते हैं तो वहाँ पर मांगा जाता है basic computer का knowledge कि आपके पास basic computer knowledge है या नहीं या आप computer चला सकते हैं computer पर काम कर सकते हैं या नहीं अगर वहाँ पर basic computer knowledge शिर्फ मांगा गया है तो वहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कि यहाँ पर जो है नीलेट दोरा valid triple C computer course का certificate लगाए या फिर अगर ऐसा नहीं भी लिखा हुआ रहता है तो भी वहाँ पर लिखा मिलेगा आपको कि यहाँ पर basic computer knowledge का एक certificate आप जो है लगाईए तो जैसे ही वहाँ पर basic computer course का बात होता है तो आप समझ जाईए कि वहाँ पर आपको triple C certificate लगाना पड़ेगा वहाँ पर आपने कोई दूसरा basic computer course का certificate लगा दिया तो वो valid नहीं होगा क्योंकि triple C computer course का certificate जो है वो government job के लिए valid बनाए गया है तो इसलिए आपको आप यहाँ पर triple C computer course का certificate लगाना पड़ेगा अब कुछ job ऐसे भी होते हैं high level के जहाँ पर triple C computer course का certificate नहीं चलता है वहाँ पर O level या फिर A level course का certificate वहाँ पर मांगा जाता है तो वो अलग बात है लेकिन जातर जो job निकलते हैं आज के time में वहाँ पर आपको लिखा वहाँ मिलेगा कि यहाँ पर computer knowledge का certificate लगा यह तीन महिने का या छे महिने का तो हाँ पर आप triple C course का certificate लगा सकते हैं तो चलिए आप triple C course के बारे में जानते हैं कि यह कितने मन्त का होता है तो देखें यह तीन महिने का course होता है और इसे जो है आप मुश्किल से 3500 से लेके 3200 रुपे में सीख स करता है उसके बाद बात करते हैं कि यह course आप कहां से करते हैं तो देखें एक निलेट जो है संस्था है गवर्मेंट का तो निलेट से जितने भी institute आटे एच होंगे उन सभी जगे आपको triple C course का certificate जो है यानि की course कराया जाता और certificate आपको दिया जाएगा वहां से तो आप जह इसी ले रखा या फिर निलेट के जो है contact में चल रहा है उसके बाद बात करते हैं कि इसके अंदर क्या सिखाया जाता है तो देखें इसके अंदर मैंने पहले बता रखें कि triple C course क्या होता है और इसमें क्या-क्या सिखाया जाता है अगर आपने इसके बारे में पूरा detail वाल इसके बारे में उसके बाद इसके बाद आपको इसमें जो है इसका जो है इसका इक्जाम होता है जहां भी आप कोर्स करेंगे वहां पे जो है जो है आपको इक्जाम फॉर्म फिल करना पड़ेगा लास्ट में और उसके बाद जहां पे भी आपका सेंटर पड़ता है वहां पे जाके आप जो है ट्रीपल सी का एक्जाम आप ऑनलाइन दे सकते हैं या ओफ्लाइन दे सकते हैं उसके बाद बात करते हैं कि इसका साटफेट तो देखें इसका साटफेट जो हो गवर्मेंट दौ़ारा वैलिड होता है यानि कि गवर्मेंट जॉब जितने भी निकलते हैं नॉर्मल उनमें अगर basic computer course का certificate या नीलेट दोरा triple C का course का certificate मांगा गया है तो आप पे triple C course का certificate आप लगा सकते हैं और अगर ये जो है आपको private job में भी काम आता है अगर आप government job नहीं भी करते हैं तो भी अगर आपके पास triple C का certificate है तो आप किसी भी company में 10-15,000 का job जो है कर सकते हैं private company में जाके क्योंकि आपको जो है यहाँ पे computer का knowledge मिल जाता है इस course के अंदर बात करते हैं आपे कि job जो है कौन-कौन से job कर सकते हैं इस course को करने के बाद तो दिखें आप एक computer operator का job कर सकते हैं उसके बाद इसके अंदर जो salary होता है वो 10-15,000 के बीच में जो है मिलता है private job का बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे क्योंकि government job में जब आप जाएंगे तो उहाँ पे government job का जितना salary होता उतना आपको जो है मिलेगा वो तो आपको पता है लेकिन यहाँ पे मैंने आपको एक तरीके से private job के लिए बता दिया है और government job में भी जब आप जाएंगे तो उहाँ पे computer operator का का काम कर सकते हैं यानि कि computer पे काम करना जो है आपको सिखा दिया जाता इस course के अंदर तो आप आप computer पे काम कर सकते हैं उसके बाद बात करते हैं कि यह course जब हम कर लेते हैं तो कौन-कौन से job में यह course मांगा जाता है तो देखें जब आप clerk का form भरेंगे या bank का या PO का SSC का, railway का या इस तरह का जितने भी government job के form आप भरते हैं तो वहाँ पे आपको triple C course का certified लगाना पड़ता है क्योंकि वहाँ पे मांगा जाता है कि आपके पास computer knowledge है यानि कि computer पे आप काम कर सकते हैं या नहीं इसके लिए जब वहाँ पे पर्मान पत्र लगाएं तो वहाँ पे आपको government दोआरा valid जो triple C का course है उसका certified आपको लगाना पड़ता है तो उमीद है आप आपको पता चल चुका है कि triple C computer course करने से आपको कौन-कौन से सरकारी जोब मिल सकते हैं या कौन-कौन से सरकारी जोब में जो आपको मदद मिल सकता है सब्जेट गो के इसी तरह से आने वाले नए वीडियो सब सब पहले देखने और सिखने के लिए अगर अभी तक आपने सब्जेट गो चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्जेट गो चनल सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में दिये बैल आइकन को भी दबा दीजे जिससे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसब पहले मिल पाएं और आप देख पाएं और देखते रहें सब्जेट को और सिखते रहें धन्यवाद थैंक यू